Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज लिमिटेड के बारे में। यहां पर हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स और क्या स्ट्रेटजी हम लेकर चलें 19 जनवरी के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों। बात करते हैं यहाँ पर ट्रेडेड प्राइस की, तो आप देखिए 1321 रुपये 65 पैसे पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और 1.21% की गिरावट अभी तक यहाँ पर स्टॉक में देखने को मिल रही है। बात करते हैं बाइंग एंड सेलिंग क्वांटिटी की, तो सेलिंग प्रेशर स्टॉक में अभी तक हावी है और डिलीवरेबल क्वांटिटी आप देख सकते हैं शानदार डिलीवरेबल क्वांटिटी अभी तक उठाई जा चुकी है। तो अब डिस्कस करते हैं इसके चार्ट्स के बारे में। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने हैप्पीएस्ट माइंड्स का डेली चार्ट हमने लगाया हुआ है और यहाँ पर आज की कैंडल की बात करें तो बियरिश रेड कैंडल यहाँ पर बनती हुई हमें दिखाई दी है और 1322 रुपये के करीब स्टॉक ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। बात करें रीसेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट हैप्पीएस्ट माइंड में बना हुआ है जिस पर आपको नज़रें बनाकर चलनी है और ये सपोर्ट है 1291 रुपये का सपोर्ट। जी हाँ दोस्तों, 1291 रुपये का जो सपोर्ट है ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। अगर ये भी ब्रेक होता है तो फिर देखिए 1280 की तरफ गिरता हुआ स्टॉक नज़र आने वाला है। लेकिन बात करें ऊपर के टारगेट्स की, अगर यहाँ से फिर से तेज़ी हमें देखने को मिलती है तो नेक्स्ट टारगेट जो कि स्टॉक अचीव करता हुआ नज़र आएगा वो नज़र आएगा 1380 रुपये का टारगेट। तो हैप्पीएस्ट माइंड में ऊपर की तरफ 1380 का टारगेट यहाँ से लेकर चल सकते हैं। बात करें इन लेवल्स पर क्या फ्रेश बाइंग बनती है या थोड़ा वेट करके चलना चाहिए। दोस्तों हमारे हिसाब से इन लेवल्स पर थोड़ा वेट हमें करके चलना पड़ेगा फ्रेश बाइंग के लिए, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में अगर हैप्पीएस्ट माइंड होल्ड है तो बिल्कुल कंटिन्यू टू होल्ड रखें। यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है हैप्पीएस्ट माइंड में। आप चाहें तो अपनी खुद की analysis, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।